नमस्कार बच्चों, today we are going to discuss class ninth English worksheet number 59। ये आपकी फिफ्थ ऑफ जैन 2022 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस वर्कशीट में हम राइटिंग स्किल की प्रैक्टिस करेंगे और राइटिंग स्किल में हम डिस्कस करेंगे about the diary entry. Diary entry की काफ़ी सारी प्रैक्टिस हम टर्म वन में कर चुके हैं। टर्म वन में हमारी फोर फाइव वर्कशीट थी जिसमें सेम टॉपिक था हमारा, यानी हमने डायरी एंट्री है उसके अलग अलग टॉपिक की प्रैक्टिस की थी। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो कुछ नया नहीं होने वाला, सेम फंडा रहेगा, सेम कंसेप्ट रहेगा, सेम फॉर्मेट रहेगा, सेम पैटर्न रहेगा, लेकिन टॉपिक चेंज हो गया है। तो उसके ऊपर हमें डायरी एंट्री करनी है। तो एक बार थोड़ा सा हम रिकैप्चुलेट कर लेते हैं कि डायरी एंट्री का फॉर्मेट क्या रहता है। तो डायरी एंट्री में सबसे पहले जो हमें ध्यान रखना होता है कि ये बॉक्स में होनी चाहिए, it must be within the box, okay. हालांकि इसके लिए अलग से मार्क्स होते हैं या नहीं होते हैं ऐसा कहीं पे मेंशन नहीं है, लेकिन ये बॉक्स में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आप मेंशन करते हो सबसे पहले डे, क्लियर। डे के बाद आपका आ जाता है टाइम, क्लियर, और उसके बाद यहाँ पर आ जाती है आपकी डेट, यानी कि जो टॉप लेफ्ट साइड का कॉर्नर है वहाँ पर आप डेट मेंशन, डे मेंशन करोगे, डे के बाद आप टाइम मेंशन करोगे, टाइम के बाद आपकी डेट, और उसके बाद एक ब्लैंक लाइन हमें छोड़नी होती है। उसके बाद सैल्यूटेशन आ जाता है। सैल्यूटेशन क्या होता है? That is the dear diary, okay. ये सब कुछ हम मेंशन करते हैं। फिर आपकी बॉडी आ जाती है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, और एंड में हम यहाँ पर अपना नेम मेंशन करते हैं। उससे पहले हालांकि हम सिग्नेचर भी कर सकते हैं। तो यहाँ क्या मेंशन करोगे, आपका डे हो जाएगा, उसके बाद आपका टाइम हो जाएगा, यहाँ पर आपकी डेट हो जाएगी, क्लियर। उसके बाद एक ब्लैंक लाइन, ब्लैंक लाइन के बाद यहाँ पे आपका डियर डायरी हो जाएगा, और यहाँ पर आपकी मेन बॉडी, और बॉडी के बाद यहाँ पर अपना नेम मेंशन करोगे। हालांकि इससे पहले सिग्नेचर कर सकते हो, लेकिन मैंडेटरी नहीं है। अगर आपको डायरी को ऑफिशियल बनाना है तो ही आप सिग्नेचर करोगे, अदरवाइज जैसे हमारे क्वेश्चन में इंस्ट्रक्शंस हो उसी के अकॉर्डिंग फॉलो करना है। कई बार क्वेश्चन दिया होता है तो उसमें ये होता है कि put your sign as Daksh, Diksha etcetera. तो अगर पुट योर साइन है तो आप साइन करोगे और उसके बाद आपको अपना नेम मेंशन करना है, ओके। बस इतना सा होता है। और किस में होना चाहिए, बॉक्स में होना चाहिए। तो ये जो पार्ट है ये आपके लिए कहीं पे भी डिफिकल्ट नहीं होता। डे मेंशन कर सकते हो, उसके बाद टाइम मेंशन करोगे, उसके बाद डेट मेंशन करोगे, यहाँ पे स्पेस छोड़ना है, यहाँ पे डियर डायरी हो जाएगा, और लास्ट में आपका नेम हो जाएगा। ये आपका बीच का जो पार्ट है ये हर बार चेंज होगा। क्यों चेंज होगा? क्योंकि हमें अलग टॉपिक मिलेगा। तो अब इसमें कई बार काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को उस वक्त माइंड ब्लैंक हो जाता है कि हमने तो ये टॉपिक तो किया ही नहीं। ऐसा नहीं है, इसमें आप सिंपली तरीके से सोचिए। अगर आप इंग्लिश में डायरेक्ट नहीं कर सकते तो पहले हिंदी में सोचिए कि आप क्या लिखोगे इस सिचुएशन के बारे में, और उसके बाद उसको आप इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लीजिए, क्लियर। तो आपका जो फॉर्मेट है उसके रहेंगे आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स, और फिफ्टी परसेंट जो आपके मार्क्स है वो इस बॉडी के रहेंगे, क्लियर। और अगर ऐसा ही सिचुएशन आ जाए कि आपको जो भी कंटेंट, जो भी टॉपिक दिया गया है उसके बारे में कुछ नहीं लिख सकते, तो भी एटलीस्ट ट्राई ज़रूर करना है, क्योंकि आपका जो फॉर्मेट है उसके मार्क्स तो आपको एटलीस्ट मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं आज की इस राइटिंग स्किल में, आज के इस टास्क में हमें क्या दिए गए। यहाँ पे हमें दो टास्क दिए गए। तो पहला हमारा टास्क है डायरी एंट्री का ही है।
इसमें हमें करना 100 टू 120 वर्ड्स में। Government has announce to begin COVID nineteen vaccination for children in the age group of 15 to 18 years of age. Third of Jan से स्टार्ट हुआ है। ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच चुकी होगी कि गवर्नमेंट ने चिल्ड्रन के लिए जो 15 टू 18 के एज ग्रुप में उनके लिए वैक्सीनेशन स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे है कि you heard some of your neighbours, कि आपने इसके बारे में सुना है, you heard some of your neighbours were worried whether it would be safe to get vaccinated when Omicron variant is on rise. कि आपने ये सुना कि आपके कुछ नेबर्स इसके बारे में डिस्कस करें कि ओमिक्रॉन है वो वेरिएंट आ रहा है, क्या ये सेफ रहेगा वैक्सीन लेना। Write a diary entry expressing your own concern about COVID nineteen vaccination for yourself और your your cousins. Okay, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको डायरी एंट्री करनी है। इसमें आप खुद अगर वैक्सीन ले रहे हो तो खुद के लिए या फिर अपने कज़न के लिए आप क्या सोचते हो इस वैक्सीनेशन को लेकर के, ये हमें यहाँ पर मेंशन करना है। क्लियर? यानी कि हमारा बॉडी का पार्ट क्या रहेगा कि वैक्सीनेशन के साथ जाएँ या ना जाएँ, क्या टेंशन है, क्या इश्यूज है, वो यहाँ पर आप मेंशन करोगे, अपने व्यूज़ को शेयर करना है। क्लियर? उसके बाद सेकंड देखिए, सेकंड हमारा टास्क देख लेते हैं, उसके बाद एक एक करके दोनों टास्क को हम सॉल्व करेंगे। सेकंड हमारा टास्क है वो भी कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है। The case of COVID nineteen के केसेस की बात करें, Omicron variant are increasing rapidly, ये तेज़ी से बढ़ रहे हैं, and there is a fear of another lockdown in your family. आपके फैमिली में डर है कि दोबारा से लॉकडाउन होगा और दोबारा से लॉकडाउन होगा तो पता नहीं कितना लंबा खिंच सकता है। Write a diary expressing your feeling and concern for the coming few months. आपको डायरी एंट्री करनी है जिसमें अपनी फीलिंग, अपने कंसर्न जो अपकमिंग फ्यू मंथ्स है उनके रिगार्डिंग शेयर करना है कि आगे क्या हो सकता है। क्लियर? तो चलिए एक एक करके दोनों डायरी एंट्री के टास्क को हम कंप्लीट करते हैं। फर्स्ट हमारा टास्क है जिसमें हमें 15 टू 18 के एज ग्रुप में जो वैक्सीनेशन होना है उसके रिगार्डिंग आप क्या सोचते हो, अपने व्यूज़ हमें शेयर करने हैं। तो सबसे पहले क्या रहेगा, सबसे पहले बॉक्स होना चाहिए जो यहाँ पर मैंने बनाया नहीं है, आपको बनाना है। तो ये बॉक्स में होगा। उसके बाद आपका डे हो जाएगा Tuesday ten P M, fourth of January, और ये हो गया आपका 2022। ओके, फोर्थ ऑफ जैन हो गया 2022। तो ये डेट हो गई, ये आपका डे हो गया, ये आपका टाइम हो गया। उसके बाद हमने एक ब्लैंक लाइन छोड़ दी। उसके बाद डियर डायरी सैल्यूटेशन हो गया, इतना तो आप कर लोगे, सब में सेम रहेगा। उसके बाद हमारा मेन पार्ट आता है बॉडी। ये जो डायरी होती है वो हमारी पर्सनल होती है, हम अपने पर्सनल व्यूज़ शेयर करते हैं। ओके, ये फर्स्ट पर्सन में होती है, फर्स्ट पर्सन मतलब आई के साथ या फिर वी के साथ आप करोगे इसे। क्लियर? तो चलिए देखते हैं। The last few months have been difficult due to the COVID crisis. कुछ लास्ट फ्यू मंथ्स की बात करें, फ्यू मंथ्स मतलब लास्ट टू इयर्स की बात करें तो काफ़ी डिफिकल्ट रहे हैं कोविड क्राइसिस के कारण। Now government has announce to begin COVID nineteen vaccination for children in the age group of 15 to 18 years of age. कि अब गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया कि 15 टू 18 इयर्स एज ग्रुप के लिए वैक्सीनेशन किया जाएगा।
It is believed that children are able to fight COVID better than the adults and that's big reason why they were not in the priority list for getting vaccinated earlier. कि ये माना जाता है कि जो बच्चे होते हैं उनकी इम्यूनिटी जो है वो ज़्यादा बेटर होती है। ओके, इसलिए वो प्रायोरिटी लिस्ट में नहीं थे। जब पहले वैक्सीन की बात आई तो सबसे पहले एडल्ट्स को वैक्सीनेट किया गया था। But we need but we need to take into consideration that their risk is not zero. लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि जीरो रिस्क नहीं होता उनका, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही नहीं हो सकता। This timely proactive decision will prove a game changer against the COVID variants and support a continuation of the country's return to the normalcy. और इस टाइम जो हमने डिसीजन लिया, गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि पहले से हमने डिसीजन ले लिया, तो ये गेम चेंजर प्रूव होगा और हम जल्द ही नॉर्मलसी की तरफ लौट आएंगे। सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा अगर हम 100% वैक्सीनेशन को अचीव कर लेते हैं। We should get vaccinated as soon as possible. हमें तुरंत ही वैक्सीन लेनी चाहिए जितना जल्दी हो सके। That was all about for today. आज के लिए बस इतना ही। गुड नाइट। और उसके बाद अपना नेम यहाँ पर मेंशन करोगे तो ये आपकी डायरी एंट्री होगी पहली, ठीक, वंश, वंशिका जो भी आपका नाम होगा। उसके बाद सेकंड टास्क को देखिए। सेकंड हमारा टास्क है, सेकंड टास्क में भी हमें डायरी एंट्री करनी है और इसमें हमें अपकमिंग जो लॉकडाउन है उसके चांसेस लग रहे हैं तो उसको लेकर के आपकी जो फीलिंग है, आपके जो कंसर्न्स है वो हमें शेयर करने हैं। तो सबसे पहले सेम पैटर्न रहेगा, हमारा फॉर्मेट रहेगा, बॉक्स में होना चाहिए आपका डे, यहाँ पे टाइम हो जाएगा, ये आपकी डेट होगी फोर्थ ऑफ जैन 2022, एक ब्लैंक लाइन, उसके बाद यानी कि आपको स्पेस छोड़ना है और उसके बाद आपकी डियर डायरी, और डियर डायरी के बाद हम अपने मेन टॉपिक की बात करेंगे। Main topic, the cases of COVID nineteen Omicron variant are increasing rapidly. There is a fear of another lockdown. Previously, during 2020 lockdown, our family members faced a lot of problems. My father lost his job and I too found it difficult to continue my studies. Now again, we don't want to face the same situation. Moreover, mental and physical health is also the main concern during the expected lockdown period. Let's hope for the best. Okay, जो भी आपके टेंशन है कि पीछे आपके फादर की जॉब चली गई थी, स्टडीज़ में इश्यूज आए थे, अब वही डर है दोबारा कि कहीं ऐसी सिचुएशन दोबारा से ना आ जाए। दूसरा सबसे बड़ी चीज़ है हमारा मेंटल और फिजिकल हेल्थ है, उसको भी मेंटेन रखना है। तो वो सारे कंसर्न आपने यहाँ पे शेयर किए। उसके बाद गुड नाइट, ईशांत और इशरत आपका नाम हो जाएगा, दैट्स ऑल। ओके, तो ये थे हमारे दोनों टास्क जो हमने कंप्लीट किए। होपफुली सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.